आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। सबसे पहले एक अपील, कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन को देखते हुए आपसे अपील है कि सतर्क रहें और पूर्ण टीकाकरण कराएँ। 15 से 18 वर्ष के किशोरों और अन्य लोगों के टीकाकरण में भी मदद करें। सुरक्षित रहने के लिए कृपया तीन सरल उपायों का पालन अवश्य करें। मास्क पहनें, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित किसी भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सरकार एक भारत एक स्वास्थ्य की भावना के साथ स्वास्थ्य के ऐसे बुनियादी ढांचे के निर्माण का प्रयास कर रही है जो बड़े शहरों तक ही सीमित न रहे, बल्कि हर जिले और प्रखंड के गांवों में जरूरी स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराई जा सकें। केंद्रीय बजट में स्वास्थ्य क्षेत्र के प्रावधानों पर वेबिनार को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार ने स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में समग्र दृष्टिकोण अपनाया है और इसको अधिक समावेशी तथा मजबूत बनाने पर ध्यान केंद्रित किया है। श्री मोदी ने कहा कि यह बजट पिछले सात वर्षों में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार और बदलाव के प्रयासों के विस्तार को दर्शाता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि स्वास्थ्य बजट में दो लाख आंगनबाड़ियों को उन्नत बनाने का भी प्रस्ताव है। श्री मोदी ने निजी क्षेत्र में इसमें अहम भूमिका निभाने का आग्रह किया। कोविड टीकाकरण का उल्लेख करते हुए श्री मोदी ने कहा कि कोविन पोर्टल जैसे मंचों ने दुनिया को डिजिटल तकनीक में भारत की क्षमता दिखाई है। उन्होंने कहा कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन ने उपभोक्ताओं और स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं को जोड़ने का काम किया है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में फसल बीमा पॉलिसी वितरण अभियान मेरी पॉलिसी मेरे हाथ की शुरुआत आज इंदौर में हुई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हमने किसानों के दरवाजे पर जाकर उन्हें फसल बीमा देने का काम किया है। योजना का उद्देश्य सभी ऋणी और गैर ऋणी किसानों तक पहुंचना और उन्हें फसल बीमा के बारे में जागरूक करना है। इस दौरान मुख्यमंत्री श्री चौहान एक नए टेक्सटाइल पार्क की घोषणा भी करेंगे। पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री सुश्री उषा ठाकुर तथा जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट ने कल इंदौर जिले के महू विधानसभा क्षेत्र के गोकल्या कुंड में 333 लाख रुपए की लागत की बहुप्रतीक्षित सिंचाई परियोजना का शिलान्यास किया। श्री सिलावट ने बताया कि 333 लाख रुपए की इस योजना से 130 हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा प्राप्त होगी। योजना के पूर्ण हो जाने पर क्षेत्र के कृषक परिवारों को सिंचाई सुविधा मिलेगी। इससे उनके जीवन में सकारात्मक बदलाव आएगा।
जल जीवन मिशन में सागर संभाग के दो सौ तिरासी ग्रामों के शत प्रतिशत परिवारों को जल जीवन मिशन में लाभान्वित किया गया है। प्रत्येक गाँव के हर परिवार को मिशन का लाभ देने के उद्देश्य से छह सौ चौरानवे करोड़ उनसठ लाख तैंतीस हज़ार रुपए की लागत की सात सौ सड़सठ जल संरचनाओं का कार्य जारी है। जल जीवन मिशन में सागर ज़िले में 404, टीकमगढ़ में 135, छतरपुर में 103, पन्ना में चौहत्तर और दमोह ज़िले में इक्यावन जल प्रदाय की नवीन तथा रेट्रोफिटिंग योजनाओं का कार्य चल रहा है। प्रदेश में करीब एक करोड़ बाईस लाख ग्रामीण परिवारों को उनके घर में ही नल कनेक्शन के ज़रिए जल उपलब्ध करवाने का लक्ष्य वर्ष 2024 तक पूरा किया जाना है। राज्य में जहाँ छियालीस लाख नवासी हज़ार से अधिक ग्रामीण परिवारों तक पेयजल पहुँचाने का कार्य पूरा किया जा चुका है, वहीं चार हज़ार सत्तर ग्रामों के शत प्रतिशत परिवारों को नल से जल उपलब्ध करवाया गया है। आगरमालवा जिला मुख्यालय पर कल आयोजित किए गए रोज़गार दिवस सम्मेलन में शासन की स्वरोजगार योजनाओं में एक करोड़ इकतीस लाख रुपए से अधिक की हितलाभ राशि का 209 हितग्राहियों को वितरण किया गया। जिला रोज़गार कार्यालय द्वारा आयोजित किए गए मेले में उपस्थित तेरह नियोजक कंपनियों ने तीन सौ छाछठ अभ्यर्थियों में से दो सौ अट्ठाईस का प्रारंभिक चयन व अठहत्तर का प्रशिक्षण के लिए चयन किया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। भारत, चीन और संयुक्त अरब अमीरात ने रूस यूक्रेन संघर्ष पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में निंदा प्रस्ताव पर मतदान में हिस्सा नहीं लिया। भारत ने यूक्रेन में हिंसा और युद्ध तत्काल रोकने का आग्रह किया है। यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए एयर INDIA आज दो उड़ानें संचालित करेगी। महाशिवरात्रि के पर्व पर महाकाल की नगरी उज्जैन में मिट्टी के 11 लाख दीपक जलाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया जाएगा। कल शाम दत्त अखाड़ा घाट पर पूर्वाभ्यास किया गया। इंदौर के देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की अंतिम वर्ष की परीक्षा 21 मार्च से शुरू होगी। वहीं 23 मार्च से द्वितीय वर्ष की परीक्षा रखी गई है। इस परीक्षा में सवा लाख से अधिक विद्यार्थी शामिल होंगे। परीक्षा के लिए 160 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। भारत और श्रीलंका के बीच दूसरा टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच आज हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में खेला जाएगा। यह मैच शाम सात बजे से शुरू होगा। इस बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।